नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ jaiswal sir आप सभी का स्वागत अभिनंदन करता हूं आपके अपने टीचर्स फैमिली, शिक्षकों के परिवार, YouTube family, TT family, Jaiswal coaching centre पर पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों बात करेंगे paryavaran ईवीएस के एनसीईआरटी बेस्ड क्लास, आपकी ये पांचवी क्लास है और इस क्लास में हम 20 महत्वपूर्ण लाजवाब आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग क्वेश्चन की बात करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। हमने आपके जो प्रश्न से संबंधित जो टॉपिक आपके क्लियर किया था, कल हमने पहला टॉपिक पर बात किए थे, 20 प्रश्न किए थे और इसके बाद इस, इस टॉपिक को जो है आगे करते हैं और 21वें प्रश्न से शुरुआत करेंगे। 21 से लेके 40 प्रश्न तक यहाँ पर प्रश्न रहेंगे। पहला प्रश्न है, इनमें से किस ग्रह का कोई उपग्रह नहीं है? तो सभी को पता है शुक्र एक ऐसा ग्रह है जिसका कोई उपग्रह नहीं है। बाकी यूरेनस, बृहस्पति, नेपच्यून, इन तीनों का उपग्रह है। सूर्य का निकटतम दूसरा ग्रह शुक्र है, बुध के बाद शुक्र आता है ये। और सूर्य की परिक्रमा शुक्र जो है 255 दिनों में पूरी करता है और बुध लगभग 87 दिनों में पूरी कर लेता है। यह ग्रहों की समान दिशा के विपरीत सूर्य के पूर्व पश्चिम से दिशा में परिक्रमण करता है। यानी जो ग्रह के समान दिशा में पूर्व से पश्चिम करते हैं, ये कहता है सूर्य की पूर्व से पश्चिम की दिशा, दिशा में परिक्रमण करता है और बाकी सारे क्या करते हैं, पश्चिम से पूर्व करते हैं, लेकिन पूर्व से पश्चिम की ओर करता है। और बुध के समान भी इसका कोई उपग्रह नहीं है, यानी कि बुध का और शुक्र का कोई उपग्रह नहीं, ये भी जान लीजिए। यह ग्रह पृथ्वी के सर्वाधिक नज़दीक है क्योंकि बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल जो सूर्य एवं चंद्रमा के बाद आता है। यानी अगर आप मैं कहूँ कि सांझ का तारा किसे कहते हैं, भोर का तारा किसे कहते हैं, चमकीला दिखाई देता है जो सबसे बाद, वो आपका शुक्र ग्रह ही है। बात करेंगे दूसरे प्रश्न की जो आप लोगों की स्क्रीन पर प्रश्न आ चुका है। पृथ्वी सूर्य से ग्रह है, तो पृथ्वी सूर्य से किस नंबर पर ग्रह है? पहला, तीसरा, सातवां, पांचवां। देखिए सूर्य से पूछा गया है तो सूर्य से मतलब पहला आता है बुध, फिर आता है शुक्र, फिर आता है पृथ्वी। तो पृथ्वी कितने नंबर पर है हमारी? बुध, शुक्र, पृथ्वी तीसरे नंबर का ग्रह हो जाएगा। सौरमंडल में पृथ्वी जो है सूर्य से दूरी के क्रम में तीसरे स्थान पर है और सूर्य से दूरी के अनुसार ग्रहों का अवरोही क्रम आपका इस प्रकार है: बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। सबसे दूरी जो है वरुण की है। और पृथ्वी ज्ञात ब्रह्मांड में एकमात्र ऐसा उपग्रह है जहां जीवन की उपस्थिति है। ये सौरमंडल का सबसे घना और चार स्थलीय ग्रहों में से सबसे बड़ा ग्रह है। जो चार आपके स्थलीय ग्रह हैं उनमें से सबसे बड़ा ग्रह पृथ्वी है। पृथ्वी अपनी धुरी के चारों तरफ जो है किस दिशा में घूमती है? अभी हमने बात किया था दिशा से से संबंधित कि शुक्र और अन्य ग्रहों के बारे में बताया था। शुक्र आपका पूर्व से पश्चिम होता है और पृथ्वी अपनी धुरी पर किस टाइप से घूमती है, तो पश्चिम से पूर्व की दिशा में घूमती है। अर्थात बी ऑप्शन की बात कर रहे हैं। पृथ्वी की इसी घूर्णन गति को अथवा आवर्तन गति कहा जाता है। पृथ्वी अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में तेईस घंटे छप्पन मिनट चार सेकंड, लगभग चौबीस घंटे का समय लेती है। यह प्रश्न आ सकता है, पृथ्वी अपने अक्ष पर एक दिन में या एक चक्कर पूरा लगाने में कुल समय करेक्ट अगर पूछा जाए तो 26 घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड लेती है, ये ध्यान देना। अगला प्रश्न है, पृथ्वी को किस नाम से जाना जाता है? ऑरेंज ग्रह, हरा ग्रह, नीला ग्रह, पीला ग्रह। तो सभी को पता है पृथ्वी एकदम से आपको किस तरह से नीली दिखाई देती है जब आप अंतरिक्ष से जाएंगे देखने पर। तो यहाँ पर सी ऑप्शन की बात करेंगे। और नीला दिखाई देने का कारण यही कि दो तिहाई सतह में पानी से ढका हुआ है, इसलिए इसे नीला ग्रह भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, पच्चीसवां प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है। सभी कमेंट करेंगे। I hope सभी प्यारे मित्र अच्छे तरीके से प्रश्न को समझ पा रहे होंगे। I hope सभी प्यारे मित्र एक बार लाइक अवश्य कर लिया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद सभी शिक्षक बंधुओं का, सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाओं का। साथियों अगला प्रश्न है, सूर्य ग्रहण कब होता है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जब सूर्य चंद्रमा और पृथ्वी के बीच होता है, जब पृथ्वी और चंद्रमा सूर्य के बीच होता है, जब चंद्रमा और सूर्य और पृथ्वी के बीच हो, बीच होता है। देखिए सूर्य ग्रहण, सूर्य ग्रहण मतलब ए, कहाँ के निवासी सूर्य ग्रहण मानते हैं? पृथ्वी के निवासी। पृथ्वी के निवासी सूर्य ग्रहण मानते हैं। सूर्य ग्रहण कब मानते हैं? मान लीजिए पृथ्वी हो गई और ये सूर्य हो गया, इसके बीच जब चंद्रमा आ जाता है, पृथ्वी और सूर्य के बीच चंद्रमा आ जाए तो सूर्य का जो है छाया क्या पड़ जाती है? चंद्रमा पर प्रकाश आता है और पृथ्वी पर क्या है उसकी छाया आती है, तो सूर्य ग्रहण हो जाता है। तो सूर्य ग्रहण कब होता है? जब सूर्य और क्या है, जब सूर्य जो है चंद्रमा और पृथ्वी के बीच होना चाहिए, जब पृथ्वी चंद्रमा और सूर्य के बीच हो। तो दोस्तों राइट ऑप्शन क्या होगा? देखिए जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच में होता है, अर्थात जब चंद्रमा हो सूर्य और पृथ्वी के बीच में आ जाए, मैंने बताया ना ये सूर्य मान लीजिए पृथ्वी है और ये सूर्य हो जाए, इसके बीच क्या आ जाए, सूर्य और पृथ्वी के बीच क्या आ जाए, चंद्रमा आ जाए, तो क्या हो जाता है वहाँ पर सूर्य ग्रहण हो जाता है। और चंद्र ग्रहण कब होता है? सभी कमेंट करें। ये मान लीजिए सूर्य हो गया और ये पृथ्वी हो गई, ये चंद्रमा हो गया। चंद्रमा देखिए बीच में पृथ्वी आ जाए और चंद्रमा साइड में आ जाए तो ये कहलाता है क्या? चंद्र ग्रहण। पृथ्वी यहाँ आ जाए, बीच में चंद्रमा आ जाए, क्या कहलाता है? सूर्य ग्रहण। ये दोनों को कंफर्म कर लीजिए। और हमेशा सूर्य ग्रहण के कब होता है? अमावस्या को होता है, ये घटना जो होती है। अगला प्रश्न है, सूर्य और पृथ्वी के मध्यमान दूरी सन्निकटतः लगभग कितनी है? तो चौदह करोड़ छियानवे लाख किलोमीटर। सूर्य और पृथ्वी के मध्यमान दूरी सन्निकट मतलब होता है आसपास चौदह करोड़ छियानवे लाख किलोमीटर। I hope आप लोग समझ पा रहे होंगे। और पृथ्वी से चंद्रमा की दूरी तीन लाख चौरासी हजार चार सौ किलोमीटर।
यानी यहाँ पर करोड़ों की बात कर रहे हैं, यहाँ पर लाख की बात कर रहे हैं। तो पृथ्वी से चंद्रमा की दूरी पास में है, लेकिन सूर्य अधिकतम है। कितनी दूरी है? पंद्रह करोड़ यहाँ पे दिया गया, लगभग चौदह लाख छियानवे, सॉरी, चौदह करोड़ छियानवे लाख किलोमीटर, लगभग पंद्रह करोड़ के आसपास। अगला प्रश्न है, आई होप समझ पा रहे होंगे सभी प्यारे मित्र, आकार के संदर्भ में मंगल का हमारे सौर मंडल में स्थान है आकार के अनुसार। बुध, शुक्र, बुध के बाद आता है शुक्र, पृथ्वी, फिर आता है मंगल, चौथे स्थान पर आता है। लेकिन समझना है यहाँ पर क्या दिया गया, आकार के संदर्भ में बताना है। तो आकार के संदर्भ में यहाँ पे जो है मंगल आएगा वह सातवें स्थान पर आएगा। कैसे? देखिए, सबसे बड़ा बृहस्पति, फिर दूसरे पर शनि, तीसरे पे अरुण, चौथे पे वरुण, पांचवें पे पृथ्वी, छठवें पे शुक्र, सातवें पे मंगल, इसके बाद बुध आता है। आकार के संदर्भ में मंगल का हमारे सौर मंडल में सातवां स्थान है। और पहला बृहस्पति का है, दूसरा शनि का, अरुण का तीसरा, वरुण का चौथा, पृथ्वी का पांचवें नंबर पर आती है, शुक्र छठवें नंबर पर, मंगल सातवें और अंतिम में बुध आता है आकार के संदर्भ में। पृथ्वी पांचवें और शनि हो गया दूसरे नंबर पर। बृहस्पति सभी को पता पहला तो बृहस्पति कम पूछा जाता है, शनि दूसरे नंबर पर, पृथ्वी पांचवें पर, मंगल आता है सातवें पर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक आंतरिक ग्रह नहीं, निगेटिव नकारात्मक प्रश्न है। आंतरिक ग्रह, देखिए हमने आपके चार चार ग्रुप में पहले क्लास में बताया था आंतरिक और बाह्य ग्रह के बारे में। बुध, शनि, शुक्र, पृथ्वी। तो बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, क्या है? बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये हमारे आंतरिक ग्रह हैं और मंगल भी है। लेकिन यहाँ पे शनि जो है क्या जाएगा? शनि हमारे बाह्य ग्रह में आता है। तो यहाँ पर यही तो पूछा गया है कि एक आंतरिक ग्रह ने शनि एक आंतरिक ग्रह नहीं है। बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून, ये हमारे बाह्य ग्रह कहलाते हैं। इनके चारों ओर वलय निकाय होते हैं और सौर परिवार के प्रथम चार बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल में अन्य ग्रहों की तुलना में सूर्य के अत्यंत निकट भी हैं, इसलिए इन्हें आंतरिक ग्रह कहा जाता है। आकार के संदर्भ में शनि का हमारे मंडल में या हमारे सौर मंडल में स्थान है। मैंने आपको बताया था शनि, सभी को पता है बृहस्पति के बाद शनि का नाम आता है, अर्थात हम बी ऑप्शन की बात करेंगे, दूसरे ऑप्शन की बात करेंगे। और एक प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, शनि का सबसे बड़ा उपग्रह टाइटन है, जो सौर मंडल का सबसे बड़ा दूसरा उपग्रह भी है, सौर मंडल का, शनि का पहला।
इनमें से सबसे ठंड, ठंडा ग्रह कौन सा है? यूरेनस, शुक्र, वरुण, बृहस्पति। ठंडा मतलब सूर्य से दूरी पर ग्रह होगा, वही ठंडा ग्रह कहला जाएगा। यहाँ पर वरुण की बात करेंगे। वरुण नेपच्यून हमारे सौरमंडल में सूर्य से आठवां ग्रह है और व्यास के आधार पर सौरमंडल में चौथा एवं द्रव्यमान के आधार पर तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है। हरे रंग का यह पृथ्वी के द्रव्यमान का सत्रह गुना सूर्य से पृथ्वी की दूरी लगभग तीस गुना दूरी पर है और सूर्य से अधिक दूरी होने के कारण यह सबसे ठंडा ग्रह कहलाता है। कूल्ड ग्रह कहते हैं ना, चील्ड पानी होना चाहिए, उसी तरह यह कूल्ड ग्रह आपका कहा जाता है। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। थर्टी नंबर प्रश्न है आप लोगों की स्क्रीन पर है। आप लोग भी कमेंट कर सकते हैं, अपना अपना ओपिनियन, अपना अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। jaiswal sir आप सभी का स्वागत अभिनंदन करते हैं। किस ग्रह को एक बौना ग्रह कर भी संबोधित किया गया है? सभी को पता हम किसकी बात कर रहे हैं, सभी कमेंट करेंगे प्लूटो, बुध, बृहस्पति, शनि। तो सभी को पता है प्लूटो को एक बौने ग्रह कहकर संबोधित किया गया। प्लूटो पहले ग्रहों में शामिल था, पहले पता था नौ ग्रह थे हमारे सौरमंडल में, लेकिन प्लूटो को फिर एक बौना ग्रह पर संबोधित किया गया। कब किया गया है? देखिए, अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन ने अपनी बैठक बनाई और उस बैठक में अगस्त 2006 में प्लूटो का ग्रह का दर्जा छीनकर बौने ग्रह की श्रेणी में डाल दिया गया। इसके अलावा श्री, सेरान, इरिसा या जेना 2003 यूबीआईबी बौने ग्रह साबित किए गए थे 2003 पर। निम्नलिखित में से कौन सी रेखा भारत के लगभग आधे हिस्से से होकर गुजरती है? मकर रेखा, कर्क रेखा, भूमध्य रेखा, प्रमुख भूमध्य रेखा। तो सभी को पता जो कर्क रेखा है लगभग भारत के आधे हिस्से से गुजरती है। ये आपका अगर हम बनाने की कोशिश करेंगे तो ये हमारे लगभग ऐसे ही भारत का नक्शा है ये, इस प्रकार से कुछ। तो यहाँ से गुजरात से होकर यह लगभग ये कर्क रेखा हमारी गुजरती है। उत्तरी गोलार्ध में लगभग तेईस सही एक बटे दो अक्षांश पर डिग्री की खींची गई यह ग्लोब पर पश्चिम से पूर्व खींची गई एक काल्पनिक रेखा है। ये भारत के लगभग आधे हिस्से यानी बीच से गुजरती है। अर्थात कई बार प्रश्न भी पूछा जाता है, भारत में कर्क रेखा आठ रोज आठ राज्यों से गुजरती है। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम से होकर गुजरती है। ये कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो टोटल आपको ध्यान देना आठ राज्यों से होकर गुजरती है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा महासागर के बीच होकर गुजरती है। किस महासागर के? आर्कटिक, हिंद, अटलांटिक महासागर। देखिए अगर मैं फिफ्टी फिफ्टी की बात करूँ, हिंद आएगा या प्रशांत आएगा, तो आपका जवाब क्या होना चाहिए? तो आपका जवाब सही को पता हो गया क्या होना चाहिए, सभी कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे। तो आपका जो जवाब आई थिंक आ चुका है और हम बात करेंगे प्रशांत महासागर की। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा क्या है? प्रशांत महासागर के बीच से होकर गुजरती है।
और कितने 180 डिग्री देशांतर पर उत्तर से दक्षिण की ओर खींची गई एक काल्पनिक रेखा है। इस रेखा को तिथि का परिवर्तन भी कहते हैं। तिथि की परिवर्तन करने वाली रेखा कौन सी है? तो वह हमारी कहलाती है अंतर्राष्ट्रीय रेखा, प्रशांत महासागर से होकर जो गुजरती है। भारत में सबसे छोटा दिन कब होता है? 22 दिसंबर, 22 मार्च, जून, सितंबर। तो भारत में सबसे छोटा दिन साथियों बात करेंगे 22 दिसंबर के। 22 दिसंबर को सूर्य मकर रेखा पर लंबवत होता है और इस स्थिति को शीत अयनांत भी कहते हैं। इस समय दक्षिणी गोलार्ध में दिन की अवधि लंबी व रात की अवधि छोटी हो जाती है। वस्तुतः सूर्य की दक्षिणायन होने पर अर्थात दक्षिणी गोलार्ध में उन्मुख होने की प्रक्रिया तेईस सितंबर सॉरी तेईस दिसंबर के बाद प्रारंभ हो जाती है, जिससे दक्षिणी गोलार्ध में दिन बड़े और रातें क्या होती हैं, छोटी होने लगती है। और इस समय उत्तरी गोलार्ध में ठीक विपरीत हो जाता है। तो 22 दिसंबर के उपरांत 21 मार्च तक यह पुनः विषुवत रेखा की ओर उन्मुख होती हैं और दक्षिणी गोलार्ध में धीरे धीरे ग्रीष्म ऋतु की समाप्ति हो जाती है और भारत में 22 दिसंबर को सबसे छोटा दिन होता है। उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन कब होता है? दक्षिणी गोलार्ध में तो आपने 22 दिसंबर कह लिया, ठीक है। तो उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन कब होता है? देखिए हम प्रश्न जो पूछा गया था अभी क्या पूछा गया था, भारत में सबसे छोटा दिन कब होता है, भारत में पूछा गया था। और यही प्रश्न पूछा लिया गया कि उत्तरी गोलार्ध में कब होता है। तो यही तो हमने आपको डिटेल के साथ बता देते हैं कि उत्तरी गोलार्ध में ठीक विपरीत स्थिति देखी जाती है। 22 दिसंबर के उपरांत 21 मार्च तक पुनः विषुवत रेखा की ओर उन्मुख होता है। तो 22 दिसंबर की बात कर रहे हैं तो आपका वही आंसर होना चाहिए इसमें भी कि उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन 22 दिसंबर को होता है, साल का सबसे छोटा दिन। और इस दिन सूर्य जो है अपने अधिकतम दक्षिणी बिंदु अर्थात मकर वृत्त पर पहुंच जाता है। और उत्तरी गोलार्ध में देशों में दिन क्या है, दस साढ़े दस घंटे का दिन होता है और साढ़े तेरह घंटे की क्या हो जाती है, रात हो जाती है, इसलिए दिन छोटा हो जाता है। उत्तरी गोलार्ध में वर्ष का सबसे लंबा दिन पूछा जाए तो सभी को पता होगा 21 जून की बात करेंगे। 20 यहाँ पर देखेंगे 21 जून को उत्तरी गोलार्ध में और 22 दिसंबर को दक्षिण गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है। देखिए यही तो प्रश्न है, 21 जून को उत्तरी गोलार्ध में और दक्षिण गोलार्ध में कब होता है, 22 दिसंबर को होता है। कौन सा ग्रह लाल ग्रह से नाम से जाना जाता है? सभी को पता होगा मंगल ग्रह लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है। इसके कारण यही कि मंगल ग्रह की मिट्टी में उपस्थित एक फेरिक ऑक्साइड है, इसका रंग लाल होता है। मंगल पर सबसे ऊंचा पर्वत निक्स ओलंपिया है जो माउंट एवरेस्ट से 3 गुना बड़ा है। और मंगल ग्रह के पास केवल 2 उपग्रह हैं, फोबोस और डीमोस। अब आएगा चैप्टर पृथ्वी की आंतरिक संरचना और शैल निर्माण से संबंधित हम प्रश्न करेंगे। आइए इस टॉपिक को कवर करते हैं। इनमें से कौन सा आग्नेय चट्टान का उदाहरण है?
बेसाल्ट, चूना पत्थर, स्लेट, ग्रेफाइट। देखिए आग्नेय चट्टान पूछा गया है, तो आग्नेय चट्टान का संबंध सभी को पता है बेसाल्ट से होता है। आग्नेय चट्टानों का निर्माण ज्वालामुखी से निकलने वाले लावा के जमा होने से होता है। और इन चट्टानों में खनिज पदार्थ क्या-क्या होता है सभी को पता होगा, लोहा, मैंगनीज, सोना, तांबा, सीसा आदि अधिक मात्रा में होती है। और इस चट्टान के फॉर एग्जाम्पल उदाहरण ग्रेनाइट, बेसाल्ट, पेगमाइट, ग्रेब्बो आदि होते हैं। कौन सा कायांतरित शैल का उदाहरण है? कायांतरित शैल बलुआ पत्थर, ग्रेनाइट, संगमरमर, चूना पत्थर। देखिए जो जो प्रश्न हम करते हैं उनको ध्यान दीजिए। ग्रेनाइट, बेसाल्ट, पेगमाइट, गैब्रो आ चुका है, ग्रेनाइट, बेसाल्ट, तो ये तो हमारा यानी ग्रेनाइट तो होगा नहीं, तो क्या हो जाएगा? कायांतरित शैल का जब भी नाम पूछा जाए एक ही ऑप्शन आता हुआ है संगमरमर। जी हाँ, जब ज्वालामुखी वोल्केनो क्रिया के फलस्वरूप तत्व मैग्मा बाहर जब निकलता है, ये जब ज्वालामुखी विस्फोट होता है तो तत्व मैग्मा जो होता है ये जब ये बाहर निकलता है तो मैग्मा के संपर्क के क्षेत्र जो ये मिट्टी होती है या क्षेत्र होता है ये चट्टान में रूपांतरित हो जाता है, ये मैग्मा जो निकलता है। इस प्रकार रूपांतरण जो होता है चूना पत्थर होता है और संगमरमर में क्या होता है, परिवर्तित हो जाता है। और चूना पत्थर अवसादी तलछटी परतदार चट्टानों का उदाहरण है और संगमरमर जिसका रूपांतरित रूप है। चट्टान और कायंती चट्टान है। ग्रेनाइट नीस में हो जाता है, बेसाल्ट शिस्ट में, बलुआ पत्थर क्वार्ट्जाइट में, चूना पत्थर संगमरमर में कायांतरित हो जाती है। अगला प्रश्न है आपका दिया गया है, स्टेलेक्टाइट एवं स्टेलेगमाइट में निक्षेपण होता है सिलिका का, मैग्नीशियम कार्बोनेट का, कैल्शियम कार्बोनेट का, सोडियम कार्बोनेट का होता है। सभी कमेंट करेंगे जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, शिक्षक शिक्षिका बनना। तो स्टेलेक्टाइट एवं स्टेलेगमाइट में निक्षेपण किसका होता है साथियों? अगर आपको पता है कमेंट करें, भरपूर कमेंट करें। कैल्शियम कार्बोनेट सी ए सी ओ थ्री की बात करेंगे। तो ये रहे दोस्तों आज के महत्वपूर्ण बीस महत्वपूर्ण प्रश्न हमने कंप्लीट किया और जो आपके चैप्टर की, नए चैप्टर की भी शुरुआत हमने आज ही से कर दिया है। और वो चैप्टर हमने आपको बताया भी है कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना और शैल निर्माण का यह चैप्टर रहेगा। यानी पृथ्वी की आंतरिक संरचना और शैल निर्माण से जो प्रश्न आते हैं सारे हम आने वाले प्रश्नों पर कवर करने वाले हैं, आने वाले क्लास पर कंप्लीट करने वाले हैं। एक एक क्वेश्चन, एक एक कंसेप्ट कंप्लीट करेंगे, क्योंकि तैयारी दोस्तों थर्टी ऑफ थर्टी की चल रही है। जब आप थर्टी ऑफ थर्टी की तैयारी करते हैं तभी आपका पच्चीस प्लस यहाँ पे स्कोर हो पाता है और आउट ऑफ वन फिफ्टी में से वन ट्वेंटी फाइव प्लस का स्कोर तभी यहाँ पर कर पाएंगे। और मैथ्स की क्लास स्टार्ट हो चुकी तो वो भी ज्वाइन कीजिए। धीरे धीरे सारे पेडागॉजी क्लास स्टार्ट करेंगे, बाल विकास, संस्कृत, हिंदी, सारे आपके ग्रामर की क्लास स्टार्ट होगी। बेहतरीन प्रिपरेशन करेंगे और सिलेक्शन पाएंगे। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ jaiswal sir जल्द मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास पर।